दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं बिहार में लगे स्मार्ट prepaid meter के बारे में कि स्मार्ट prepaid meter में आपका लाइन जब कट जाता है उसके बाद भी आपका बैलेंस और निगेटिव में कैसे होते जाता है। यानी कि जब आपका मान लीजिए निगेटिव होने पर आपका लाइन कट गया, उसके बाद आप देखेंगे कि हर दिन आपका बैलेंस और भी ज़्यादा निगेटिव होते जाता है, या फिर किसी दिन आप लाइन यूज नहीं करते हैं या, या फिर अपना बिजली का इस्तेमाल नहीं कर रहे फिर भी आपका बैलेंस कट जाता है। तो इसी के बारे में हम लोग आज इस वीडियो में बात करेंगे कि लाइन नहीं रहने पर भी आपका बैलेंस कैसे कटते जाता है या फिर लाइन इस्तेमाल नहीं करने पर भी बैलेंस क्यों कट जाता है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में इस बारे में बात करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित, आप देख रहे हैं Zaroori Baatein. चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, बिहार में जो भी smart meter लग रहे हैं, जो भी स्मार्ट prepaid meter लग रहे हैं, उसमें आपको पहले रिचार्ज करना होता है, फिर आपका रिचार्ज के अकॉर्डिंग आप अपना इलेक्ट्रिसिटी यूज करते हैं। जैसे जैसे आप यूज करते जाते हैं वैसे वैसे आपका बैलेंस कटता जाता है। जैसे आपका बैलेंस जीरो से नीचे चला जाता है यानी नेगेटिव हो जाता है, आपका लाइन डिस्कनेक्ट कर दिया जाता है। नहीं, कई बार आपने देखा होगा कि आपने अगर आपका लाइन पचास रुपये पर डिस्कनेक्ट हो गया, माइनस पचास रुपये हुआ और आपका लाइन डिस्कनेक्ट हो गया, उसके बाद भी अगर आप दो तीन दिन तक आप छोड़ देते हैं, उसको रिचार्ज नहीं करवाते हैं, फिर भी आपका बैलेंस निगेटिव में और बढ़ते चला जाता है। यानी कि माइनस छप्पन रुपया, माइनस अड़सठ रुपया, ऐसे रोज माइनस में वो बढ़ते चला जाता है और भी निगेटिव होते जाता है। और फिर जब आप नेक्स्ट रिचार्ज करेंगे तो उसमें से जितना निगेटिव हुआ रहेगा वो बैलेंस काट के फिर आपको रेस्ट बैलेंस मिलता है। तो ऐसा क्यों होता है कि आप बिजली का लाइन कटा हुआ है, आप यूज नहीं कर रहे हैं, फिर भी आपका बैलेंस कटते जा रहा है। या फिर कभी आपने ऐसा भी ऑब्जर्व किया होगा आपने smart meter में पाँच सौ रुपये का रिचार्ज किया है, आपके अकाउंट में पाँच सौ रुपया बैलेंस है और आप दुकान को बंद कर दिए या फिर घर को बंद करके रखे हैं और पाँच दिन बाद देखेंगे तो आपका फिर बैलेंस कटा हुआ रहता है, पाँच सौ रुपया से कम हो गया रहता है। तो ऐसा क्यों होता है कि आप यूज नहीं करते हैं या फिर लाइन आपका कटा हुआ है फिर भी आपका बैलेंस कटते क्यों जाता है? दोस्तों, हमारे बिजली बिल में मेन रूप से दो तरह के चार्ज लगते हैं। पहला एनर्जी चार्ज, जो कि यूनिट चार्ज होता है, जो भी हम यूनिट कंज्यूम करते हैं, जो भी इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करते हैं, उसके अकॉर्डिंग हमें एनर्जी चार्ज चार्ज किया जाता है। दूसरा होता है फिक्स चार्ज, जो कि हमारे सैंक्शन लोड के अकॉर्डिंग लगता है। जितने किलोवाट का हम कनेक्शन ले रखे हैं, जैसे पाँच किलोवाट का, चार किलोवाट का, तो उस सैंक्शन लोड के अकॉर्डिंग हमें फिक्स चार्ज चार्ज किया जाता है। तो मेन रूप से ये दो चार्ज होते हैं जो हमारे बिल में चार्ज किए जाते हैं। तो जब भी आपका कनेक्शन डिस्कनेक्ट हो जाता है या फिर कनेक्शन यूज नहीं करते हैं, वैसे केस में सिर्फ आपको फिक्स चार्ज चार्ज किया जाता है। वैसे केस में आपका सिर्फ एनर्जी चार्ज ही जीरो होता है, जो कि आप यूनिट कंजम्पशन का चार्ज होता है वो जीरो हो जाता है। लेकिन जो आपका फिक्स चार्ज है वो आपका डेली कटते रहता है, वो आपके बैलेंस या तो कटेगा या फिर निगेटिव हो गया तो और वो ज़्यादा निगेटिव करते जाएगा, वो आपका फिक्स चार्ज वाला पैसा डेली कटते रहता है। अगर आप पुराना बिल देखेंगे तो उसमें भी आपको एक फिक्स चार्ज लग के आता था, जो कि कमर्शियल कनेक्शन में बिहार में जनरली एक सौ अस्सी रुपया पर किलोवाट है और डोमेस्टिक में चालीस रुपया पर किलोवाट है। तो अगर इसको आप तीस दिन में डिवाइड करेंगे तो कमर्शियल कनेक्शन में एक सौ अस्सी बगे तीस यानी कि आपको छः रुपया पर डे के हिसाब से पर किलोवाट का कटता है। वैसे ही डोमेस्टिक में आपको चालीस रुपया तीस दिन का है तो पर डे का आप निकाल सकते हैं, उसके हिसाब से आपका पर डे का बैलेंस कटते रहता है। यानी कि अगर आप कनेक्शन यूज नहीं कर रहे हैं या फिर कनेक्शन आपका डिस्कनेक्ट हो गया है तो भी आपका फिक्स चार्ज का जो पैसा है वो आपके बैलेंस से डेली डिडक्ट होते रहता है। दोस्तों इसके अलावा अगर आपके smart meter में पहले का कोई बकाया चल रहा है, आपके बैलेंस से कोई एरियर अमाउंट कट रहा है, जैसे आप इस स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं, इसमें पहले से कुछ एरियर इनका था जो कि बकाया में चौबीस रुपये पर डे कट रहा है, तो आपका लाइन डिस्कनेक्ट हो जाने के बाद भी ये आपका एरियर अमाउंट डेली कटते रहता है, या फिर आप यूज नहीं करेंगे तो भी आपका एरियर अमाउंट कटते रहेगा। यानी कि आपको फिक्स चार्ज और एरियर अमाउंट अगर कोई है तो ये दोनों पैसा आपके बैलेंस से कटते रहता है। आप चाहे लाइन डिस्कनेक्ट करके रखें या फिर लाइन यूज ना करें तो भी आपको फिक्स चार्ज का पैसा, और अगर एरियर अमाउंट कोई पहले से है तो वो दो अमाउंट, ये दो अमाउंट आपके अकाउंट से कटते रहता है और आपका बैलेंस निगेटिव है तो और ज़्यादा निगेटिव होते चला जाएगा, या फिर बैलेंस है तो और आपका बैलेंस कम होते जाता है। तो दोस्तों ये दो चार्जेज हैं जो आपके बैलेंस से कटते हैं आपका लाइन यूज नहीं करने पे भी, पहला फिक्स चार्ज और दूसरा एरियर अमाउंट। दोस्तों इसके अलावा अगर आप अपने smart meter का बिलिंग जानना चाहते हैं कि आपके बिल में क्या क्या चार्जेस लग रहे हैं, आपके बिल में कोई फाइन तो नहीं लग रहा है, या फिर आपका एरियर क्यों कट रहा है, तो इन सब चीज़ों के ऊपर मैं एक पहले ही वीडियो बना चुका हूँ जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप चाहें तो वहाँ से देख सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है आप समझ गए होंगे कि आपका लाइन डिस्कनेक्ट होने के बाद से भी या फिर लाइन बंद रखने के बाद भी आपका बैलेंस क्यों कटते रहता है। अगर आपके मन में फिर भी कोई सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, और आपको ये वीडियो कैसा लगा उसके बारे में भी कमेंट करके जरूर बताएं। और आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए इस तरह के नए नए वीडियोज़ लेके आते रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।